नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास Redmi Note 11 है या फिर 11 Pro है तो यहाँ पे आप macro lens या फिर macro camera use kaise kare सकते हैं। किसी भी छोटी से छोटी चीज़ की फ़ोटो लेने के लिए आपको एक अलग से लेंस देखने को मिलता है आपके फ़ोन में, आ, macro lens या फिर macro camera भी बोलते हैं कई लोग उसको। तो यहाँ पे इसको ऑन करने के लिए आप चले जाएंगे यहाँ पे कैमरा पे। ये कैमरा है, कैमरा पे आप क्लिक कर लेंगे और कैमरा जब ओपन हो जाएगा तो यहाँ पे आप वीडियोस पे चले जाएंगे। वीडियोस पे जाने के बाद यहाँ पे आप थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको मैक्रो का ऑप्शन देखने को मिलेगा। मैक्रो आपका ऑन हो चुका है। तो आपको किसी भी बारीक से बारीक चीज़ की फ़ोटो लेनी है तो जैसे मैं अपनी ये, हम्म, फिंगरप्रिंट की लाइंस दिखाती हूँ आपको, शायद हाईलाइट हो रही है, देख सकते हैं मेरी फिंगरप्रिंट की लाइन आपको विजिबल हो रही होंगी फ़ोटोज़ में। और वैसे नॉर्मली दिखाऊं तो आपको इस टाइप का दिख रहा है ये हाथ, और macro lens ऑन करने के बाद इस टाइप का ये दिखता है। ठीक है, कोई भी बारीक चीज़ की फ़ोटो लेनी है या वीडियो लेनी है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और बाकी इसका आप ये तो नहीं बढ़ रहा है, बाकी seventy two, F P S, thirty F P S के साथ एच डी मोड में आप इसको ले सकते हैं। ठीक है, और हटाना है तो इसको आप बंद कर देंगे, ऐसे करके चालू करना है तो चालू कर लेंगे। तो इस टाइप से आप यहाँ पे macro lens या फिर macro camera use कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।